सर्वेद्भ्यो नामाहा देववाणी संस्कृतम इगुर्कुलम में आप सभी महानभावों का हार देख अधिनंगल हैं मित्रो हम आज वय्याकन सिध्धान्त कौमदी की कक्षा दो को पढ़ने जा रहे हैं कारक्प्रकर्ण हमारा चल रहा है आज इसकी दूसरी कख्षा है हमने गत कख्षा ने आपको कुछ विशेश वाते बतला देखी जिनका ध्यान प्रकण को पूरे को पढ़ने के लिए इच्छा करते हैं पढ़ना चाहते हैं क्योंकि यह जो वय्याकन सिध्धान्त कौमदी का यह कारक्प्रकण हैं यह आपके एमे शास्त्री भी यह अथवा आचार्य अथवा यूजी सी नैट जे आर एफ और यूपी यूपी एस सी आधी जो कॉंप्टेटिक एग्जाम हैं उनमें भी लगा है और संस्कृत के जो पाठ्ठिक्रम बने हुए हैं विद्ध्यालय और विश्व विद्ध्यालयों के द्वारा उसमें भी यह कारक्प्रकण रखा गया है और कारक्प्रकण को पढ़ाई वाले बहुत कम हमारे अध्यापक हैं मित्रों इसी द्रिश्टी में को ध्यान में रख करके हम यह आप सभी विद्ध्यार्थियों के हेतु कारक्प्रकण की यह सीरीज बना रहे हैं इस सीरीज को आप थोड़ा सा शुल्क दे करके इस एप को डाउनलोड कर लीजीगा देवबानी संस्कृतन प्लेश्टोर स से और वहां पर कोर्स को खरीद करके अपने घर पर ही आराम से पढ़ सकेंगे और अधिक जानकारी के लिए आप इस वाट्सप नमबर कर संपर के जिएगा आपको अधिक से अधिक जानकारी दे दी जाएगी चलिए वित्रोगत कक्षा में मैंने आपको कुछ भाग सुत्र का पढ़ाया भी था यह हमारा सुत्र सबसे पहला जो आचारे भट्टोजी दीख्षित महराजी ने जो रखा था वो था कारक प्रक्रण का प्रातिपदिकार्थ लिंगप परिमान वचनमात्रे प्रत्थाव ठीक है तो हम कोई भी शब्द बनाते हैं कोई भी शब्द बनाते हैं तो उससे क्या होता है उससे यह नियम है संस्कृत में कि उससे हमको स्वाधी उत्पत्ति करनी होती है स्वाधी उत्पत्ति का मैंने बता दिया था कि जो 21 प्रत्य हैं उनमेंसे वो प्रत्य लाने होते ह हम प्रयोग कर सकते मात्र के वन शब्द का प्रयोग नहीं कर सकते इसको प्रादपदिक कहते हैं प्रादपदिक से हमें उसको पद बनाना पड़ता है ठीक है तो पद को बनाने के लिए ही हमको प्रत्य लाएं तो कौन सा प्रत्य कहां आएगा ये किस प्रत्य हैं और में से बताने के लिए एक सूट बनाए गए इसके साथ में आपको जो आपका शड लिंग प्रकolon j लगुसिद्धन्थ कौमदी में काफी अच्छी प्रकार से शड़िंग प्रकरण दिया है उस शड़िंग प्रकरण को भी आप के अंदर जा करके ख़ीर करके पढ़ सके हैं तो आपको वह पढ़ना आवश्यक है और कारक उसकी सहायता करेगा कारक में उसकी सहायता आपको लेने होगी तो दोनों आपको पढ़ने पढ़ेंगे चलिएगा तो मैंने इसका पूरा सूत्र पढ़कर के इसका हमने समास भी बता दिया था आपको और पदच्छ विवक्ति भी सब मैंने अपनी करब से बता दे थी अब आचर वर्दराज महरा जी मुक्से इसलिए इनका जाता है क्योंकि मैं लवुशिद्धांत को भी पढ़ा रहा हूं तो अब यह कहते हैं कि सुत्र को अर्थ देखते हैं इदर दर की बातों में नहीं जाएंगे आगे अगे कई कई सुत्र पढ़ लेंगे फिर मैं आपको उसको करम से सुत्रों को भता अगे अभी नंते हैं कि अब इसकी अंदर कहा था कि परात पजिकार्त यही एक प्रत्र बड़िकार्त और लिंग परिमान और बचन बचन थे स्टी ऑब सबसे पहले हमारे सामने कटना यू करते होती हैं कि इसको पहचाने क aparece कैसेगा सबसे बड़ी समस्या निवार्ण हट्टू जी ढेक्षिक माहराजा सटीक और अपोण हमित प्निःगा शब्दों में आप कि मानिएगा नियस्कों अच्छी प्रकार्च के रिवाश्ण इसको मैं और आपको अच्छी प्रकार से यहां यह बाल प्राप्तिपद के उच्चारिते यस्या अर्थस्या नियमेन उपस्थिती ही साह तदर्थाह इत्यर्थाह ठीक है इतने वाकिवों देखना है उस वाकिवों समझने के लिए क्या देखना है कहते हैं यस्मिन प्रातिका क्या होगा प्रातिक के उच्यारते वनुच्चारण करने पर यस्या अर्थस्या मने जिस अर्थ की हर वान जो भी कुछ से उसका पदार्थ कि उसकी नियम पंष्थी मानि निश्चित रूप से उपस्थित होती है वहाही उसका क्या होता है कि अरथ होता है वह हुआ ईट रूप है अभी घटा हैं ये कैसे ठीक है जैसे मानिए गात प्रतीटी 체री तो क्या है यसमिन प्रात्य पडिक यूच्छाण करने पर जिस अर्थ की भूर निश्चित रूप से बदलता नहीं है वही उपस्थ्थ स्थिती होती है जो उपस्थिती होती है वही उस प्रात्य इस चोटी सी बाकिए का खोल लियां नियां तो पस्थिति कह प्रातिपदिकारथ हमाने जिस प्रातिपदिक के उचल करनें पर जिस अर्थ का बोध होता है निश्चित रूप से नियमित्वाने में वही इधर दर नहीं वहाँ ही क्या होता है उस प्रातिपदिक का अर्थ होता है यह प्रभासा इसपश्ट हो गए और कहते हैं मात्र शब्दस्या प्रतेकम योगा हो जो मात्र शब्द सुत्र में पढ़ा हुआ था आपका यह देखे प्रक्तेक मनें प्राट्यपादिकार्ठ के साथ में लींग के साथ में परिमान चैंड में गी जो समपश्ट रिमांन मात्र बचन मात्र ऐसा संमन्द्द लैं देर प्रतेकम योगा हाँ ने संमन्द सुन नहीं जैंड लिखिएक उस ही प्राति पदिकार्थ मात्रे लिंग मात्राज्याधिक्ये संख्या मात्रे प्रथमाश्यात्र यह कह रहे हैं कि प्राति पदिकार्थ मात्र मनें प्राति पदिक के अर्थ मात्र को कहने के लिए अर्थ को कहने के लिए अधिक उसमें लिंग भी है अर्थवा परिमान भी है और संख्या मात्रे प्रथमाश्यात्र और संख्या मनें वचन का था वचन का थे आपर संख्या एक दो तीन चार प रहां अगा इस मात्र को कहले के विये क्या हो कौन सी दिवर्प्ती होती है व्याक्रण में प्रथमां इत्रे ओं जरत प्रत्धा आते हैं यह टिर है क्लिर ऊपका अभROब अभ अब यह क्रम से उधाहां लेंगे तीर्ट है ये पढ़ है एक फिर को चई का अर्थ होता है उंच्छा यह वास्ते में पूरा ये शर्द है वो ऐसा है तो यह फैसे जो प्रात्य दिखें यह क्या है प्रात्य तो इस प्रात्य पदिक का जब रूच्छाण करते हैं तो एक अर्थ का बोध होता है कि आज़ेम और निचा नहीं होता जो टो इस में यहां पर केवल और केवल प्रातिपदिक का अर्थ कहा जाता है या ना तो उसका कोई परिमाण होता है ठीक है तो उच्चाई ही और नीचाई ही अब इस शब्द को यह प्रात्पदिक है तो हमारा नियम है बिना भी हम बिना हम किसी स्वाधि उपत्ति किये हुए किसी शब्द का संस्क्रित में प्रयोग नहीं कर सकते तो हमें इससे सू आदिलाना होगा सबसे पहला जो अब्य होते हैं उनसे सू यह आता है तो यह अब्य है मित्रो यह अब्य है पर आपको यह घटाना है यह देखना यहां समझना है कि यह प्रात्पदिकार्थ मात्र है इसमें किसी संख्या का बोध नहीं होता इसमें किसी परिमान का बोध नहीं होता और इसम लिंग क्या चीज है या लिंग से क्या कहना चाह रहे हैं देखिए यहां थोड़ा सा हम इसका भी सहयोग लेते रहेंगे कि इसमें कोई आवश्यक्ता नहीं है तो अब यह हैं तो यह केवल प्रात्पदिकार था इसमें लिंग आधी कुछ भी नहीं इसी प्रकार से नी चाहिए और कृष्णा और श्री हैं यहां कृष्णा हां शब्द क्या है एक निश्चित अर्थ को कहने वाला कृष्ण वाने भगवान कृष्ण जो पीता मरें उनको ही कहता है ठीक है क्रिश्णा है थो कृष्णा हां और श्री है और श्री ही श्री महें लक्ष्णि भीकर जानव जानव यह नंपुन सक्लिंग है निप्सण सफलिंग तर देखिएगा अब हमको यहां देखना है कि जो अलिंगा नियत लिँगाश्च Questions, प्रातः परिकार्थ मात्रःट्यस्यस्य उदाहनं सकर्प्राहीन के पररे मिकार्थ सब्द सकará到了 लिंगाश्च अलिंगाह और नियत लिंगाश्च द्टाध की शब्दों का ग्रहन तो होगा इनका अलिंगा है जिनका कोई नहीं है इनका कोई नहीं है वैसे संस्कित में उनका कोई लिंग होता है शब्द का लिंग क्या कह keen है कि जो अब्य है आप माली आप्वब्याव कोई पह रहे हैं तो यह वाल यह उत्य है और दूसरा कि प्रकार के शब्दों में नियत लिण्ग मुने किसी एक लिए मोर को कहने वाले वाला शब्द लख्षमी को कहने वाली जो श्री है और जानम शब्द भी क्या है नपुनसक लिंग नहीं जाता पुलिंग में नहीं जाता इसलिएज में नियत लिगाहें नियत लिंग वणे शब्द और अणिग का अर्थ हो जाएगा जो अव्यए है तो इत्यस्यय उदाहर्ण। इस प्रकार की नहीं प्रकार्ण के शब्द क्या है इस उत्र tienes प्रात्ः पदिकी और न कि Only क्योंकि उहां पर केवल प्राथ पदिकार्थ मात रही ही है उसमें कोई संख्या का बोध में को करना होता ठीक है ना परिमान का बोध करना होता ना लिंग का और लिंग का उमने बता दिया है वो आगे लिंग आ रहा है वो अलग है जो नियत लिंग वाले शब्द हैं वो प्र पडिकार्त मात पिविक्षा में ुनसे स्वाधि उत्वाथие प्रत्मा विवक्ति आए कि तो अब यह उस्षायिस और नीचायिस और क्र्ष्णात और कृष्णात जान इन में प्रत्मा विवक्तिशायर इंटमा विवक्ति ऑए हैं और पूरी सिध्धी वैसे यहां का प्रकड़ नहीं है यह कारख प्रकड़ है फिर भी मैं आपको सुविधा के लिए एक बार इसकी स्वाधी उत्पत्ति करके मैं आपको बतलाऊंगा ठीक है वो आगे की कख्षा में बतलाऊंगा ठीक है तो अब आपको यह समझ में आ गया आलि संदी तोड़ करके भी बोलूँगा आपको यहां पर लिखा हुआ यह गुरु जी ऐसा बोल लहीं तो मैं आपको समझाने की द्रिष्टी से क्या बोल सकता हूं अलिंग आहा विसर्ग था लोग हो गया नियत अलिंग आश्चा प्रात्य पदिकार्त मात्रे इत्यस्य उदा अलिंग जो है और नियत लिंग वाले हैं वह ही यह इस सूत्र में प्रात्य पदिकार्त मात्र से प्रथमा विवक्ति होने के उदाहर्ण बनेंगे जो कि यह दिखा दिया यह अलिंग है इनका कोई लिंग नहीं है कृष्णा है और श्री ही और ज्यानम इनका एक निश्चित लिंग है तो मित्रों आज की कक्षा में मैं आपको इतना ही पढ़ाऊंगा ठीक है क्योंकि अब इस सुरू में हम धीरे धीरे चलेंगे ठीक है और यह सूत्र समझना काफिए ठीक है कि चलिए तो इसको हम यही पर आज बिराम देंगे और फिर आगे की कक्षा में आपसे मिलते हैं यहां से आगे हम देखेंगे अब लिंग का यह उदाहर देंगे पर उससे पहले में आपको इस शब्द की सिद्धी भी करके लिखला हूंगा ठीक है कि इस प्रकार से यह आपका उच्चाई ही बना नीचाई ही बना और यह कृष्णा श्री ही जाना चलिएगा तो चलिएगा आगे की गख्षा में हम आपको मिलते हैं शिग्र ही आपको सिल्तन से पढ़िएगा कोई भी शंका आती है तो उसको पूछिएगा जो आपको यहा अस्तु सर्वेध्यो नामाहा